नमस्कार, आइए आज बनाते हैं राजस्थान के मारवाड़ क्षेत्र में बनने वाली पारंपरिक सब्जी पापड़ और दाना मेथी की सब्जी। इसके लिए आधा कटोरी दाना मेथी को साफ धोकर दो ग्लास पानी के साथ उबाल लीजिए। 10 मिनट बाद दाना मेथी को उंगलियों में दबा कर देखें। देखिए दाना मेथी गल गई है। गैस की फ्लेम ऑफ कर दीजिए। उबली हुई दाना मेथी को छलनी में डालकर नितार लीजिए और तीन चार गिलास पानी और डालकर नितार दीजिए ताकि मेथी का कड़वापन निकल जाए। अब तीन पापड़ लीजिए और छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए। मसालों में आधा आधा चम्मच नमक, हल्दी और एक एक चम्मच धनिया, मिर्च, जीरा और दो चुटकी हींग ले लीजिए। सब्जी को अच्छा कलर देने के लिए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ले लीजिए। आठ दस काजू दो फाड़ी कर लीजिए और एक मुट्ठी किशमिश ले लीजिए। कढ़ाई में दो टेबलस्पून तेल गरम करके हींग जीरा डाल दीजिए। जीरा क्रैकल होने के बाद काजू और किशमिश डाल दीजिए। साथ में पापड़ डाल करके भून लीजिए। पापड़ फ्राई हो चुके हैं और किशमिश भी हल्की हल्की फूल गई है। अब उबली हुई मेथी डालकर मिला लीजिए। साथ में सभी मसाले डाल दीजिए। कश्मीरी लाल मिर्च डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिए। सभी मसाले अच्छे से मिल गए हैं। अब तीन कटोरी पानी डालकर मिला लीजिए और ढककर धीमी आंच पर 10 से 12 मिनट के लिए पका लीजिए। 12 मिनट बाद ढक्कन हटाएं और एक नींबू का रस डालकर अच्छी तरह से मिला दीजिए और पाँच मिनट के लिए इसी तरह ढका रहने दीजिए। गैस की फ्लेम ऑफ कर दीजिए। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाएं, थोड़ा सब्जी को चलाएं। लीजिए papad-dana methi की sabji तैयार है। तैयार दाना मेथी papad की sabji को डोंगे में निकाल कर हरी मिर्च से गार्निश कीजिए। लीजिए स्वादिष्ट dana methi papad की sabji तैयार है। गर्मा गर्म चपाती के साथ खाने का आनंद लीजिए। हमने दाना मेथी की सब्जी और भी कई तरीके से बनाई हैं। उन सभी रेसिपीज़ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो please like, comment, share, subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।